स्वागते दुफ्तों एक बाब फिर से अपनी यूट्यूब चैनल मेडिशन रिवीव में जहां आप पाते हैं सभी दबान्यों का रिवीव तो दुफ्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लिबरेक्स टेबलेट के बारे में जो की चिंता और पेट से जुड़ी कई समस्याओं को सही करने के लिए काफी अच्छी और जानी मानी टेबलेट है तो दुफ्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजिज हैं और इसकी डोज और साइड इफेक्ट क्या रहते हैं और वीडियो के लाफ्ट में जानेंगे कि इस टेबलेट को लेने से पहले क्या क्या साबदानिया रखनी होती हैं तो इन्ही सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं तो अगर आप इस लेबरेक्स टेबलेट के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लाफ तक जरूर देखें तो दुफतों सबसे पहले बात अगर जो है लेबरेक्स टेबलेट की करें तो इसी जो है एवाट फार्मा वनाती है और ये कॉंबिनेशन मेडिसन है इसमें क्लोर्ड डाइजपॉक्साइड 5MG, कलीडिनियम ब्रोमाइड 2.5MG दिया होता है और दुफतों इस टेबलेट पर जो एनरक्स लिखा हुआता है इसलिए इस टेबलेट को आपको सिर्फ और सिर्फ डाक्टर की शला पर ही लेना चाहिए तो दुफतों इसमें जो कलोर्ड डाइजपॉक्साइड दिया होता है ये एक बेंजू डाइजपॉक्साइड गुरूप की एक दबा है जिसका उपयोग केबल गंबीर बेगरता या गंबीर बेगरता के साथ नीद ना आना, विवहार में परवर्तन होना, मास वेशियों में दर्द होना और सराप को छोड़ने के लिए किया जाता है साथी दुफ्तों इसमें कलीडिनियम ब्रुमाइड दिया होता है, इसका मुक्ता उपयोग जो है अतिदिक एसिड इस्तुराव के कारण पेट और आन्त में जो अलसर हो जाते हैं, उनके इलाज में किया जाता है साथी दुफ्तों इस पेट में एटन को भी रहात देता है, तो दुफ्तों आप जानते हैं इसके युजिस के बारे में कि इसका उपयोग किन-किन बीमारियों को टिक करने के लिए किया जाता है तो दुफ्तों इस टेबलिट का मुक्ता उप्योग जो है IBS यानि Irritable Bubble Syndrome के इलाज के लिए किया जाता है दुफ्तों यह एक आमबिकार है जो कि हमारी बड़ी याद को प्रभाबत करता है इस बीमारी में हमारी बड़ी आग जो होती है बोल जगए बेजगए सुकुर सी जाती है जिसका आण बिक्त को पेट में दर्द और मल का सई से बाहर नहीं निकल पाना जैसी समस्याइं हो जाती है इसके जो लच्छन है उसमें बेक्ट को पेट में दर्द या एंठन, पेट फूला हुआ मस्यूस होना, पेट में गैस बनना, कब्ज होना और डारिया होना जैसी समस्या हो जाती है तो इस Irritable Vowal Syndrome के इलाज के लिए यह टेबलेट लक्टर द्वारा दी जाती है साथी दुफ्तों आपने देखा होगा जब वेक्ट को एंजाइटी रहती है तो इसको पेट से जुड़ी कई समस्यां देखने को मिलती है जैसे कि कब्ज होना, पेट में दर्द होना, पेट में गैस बनना जैसी कई समस्यां हो जाती है तो इस anxiety और पेट से जूरी समस्या को सही करने के लिए भी यह tablet डॉक्टर दारा दी जाती है साथी दुफ्तों अगर कोई व्यक्ति है जिसे पेप्टिक अलसर की समस्या है मतलब कि उसके पेट में च्छाले हो गए है दुफ्तों पेप्टिक अलसर जो है एक तरह का गाव है जो कि पेट के भीतरे उस्यों की परत में बोजन नली में और छोटी आथ में हो सकता है पेप्टिक अलसर के दौरान जो है व्यक्त को बहुत ज़्यादा दर्द होता है और ये दर्द ना भी से लेकर छाती तक मशूस हो सकता है इसकी लच्छनों की बात करें तो उसमें जीम चलाना, उल्टी होना, भूब ना लगना, वजन का कम हो जाना, पिल्ट दर्द होना, जैसी शमश्याएं हो जाती है तो इस पैप्टिक असर को सही करने के लिए भी ये टेबलेट डॉक्टर दारा दी जाती है तो दुफ्तों ये थे इसके कुछ यूजिज हो सकता है, यह जो मैंने यूजिज बताए, इन यूजिज के अलावा भी डॉक्टर अपने अनुवब के साब से किसी और विमारी को ठी करने के लिए इस टेबलेट का प्रियोग करें तो दुफ्तों यूज जानने के बाद अब जानते हैं इसके साड़ फेक्ट के बारे में कि इस टेबलेट के क्या साड़ फेक्ट हो सकते हैं अगर किसी वेक्ट को होते हैं तो तो इसके साड़ फेक्ट जो है खून की कमी होना, दुंदला दिखाई देना, मूँ का सुखना उल्टी होना, चक्कर आना, कमजोरी आना, उल्जन होना जैसी समस्याइं हो सकती है यह याज के अलावा भी अगर कोई unwanted पैक दिखाई देता है तो इस टेबलेट को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सला ले जहां से आपको further treatment दिया जा सके तो दुफ्तों आप डांगते हैं इसकी dose की बारे में कि इसकी dose डॉक्टर डॉरा कितनी मातरा में दी जाती है तो दुफ्तों जैसक कि मैं आपको प्रतेक वीडियो में बताता हूँ कि किसी भी दबा की dose मरीज की age, weight और इसकी बीमार के according दी जाती है फिर भी दुफ्तों इसकी common dose की बात करें तो बयस्क में जो है दिन में एक tablet सुबह खाली पे दी जाती है अगर आप इसी खाली पे लेना भूल जाते हैं तो आप इसी खाना खाने के दो गंटे बाद भी ले सकते हैं इसकी dose के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन्य डॉक्टर के सला भी ले सकते हैं तो दुफ्तों अब वीडियो के लाफ्ट में जानते हैं कि इस टेबलेट को लेने से पहले क्या-क्या साबदानियां रखने होती है तो इस टेबलेट को जो है 18 बर्ष से कम आयू के बच्चों को नहीं लेना चाहिए साथी इस टेबलेट को लेने के बाद में किसी भारी मशीन को नहीं चलाना चाहिए और ड्राइविंग भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस टेबलेट को लेने के बाद में आपको नींद आ सकती है या दुंदला दिखाई दे सकता है इसके अलाबा इस टेबलेट को लेने के बाद आपको बिल्कुल भी सराब नहीं पेनी चाहिए साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट महिला है या इस्तन पान कराती है तो उसे भी यह टेबलेट बिना डॉक्टर के सलाकी नहीं लेने चाहिए तो दुफ्तों ये था हमारा लैब्रेक्स टेबलेट का रिव्यू अगर आप इससे जूड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं पनाई तो थैंक्स विर्णस और बंदी मातरम